दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो कि samsung जो वो काफी पॉपुलर कंपनी है और उसने अपने काफी ज्यादा कमाल कमाल के फोन थ्रू आउट द ईयर निकाले हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस साल निकाले, पिछले साल, पिछले काफी लंबे समय से काफी धमाकेदार फोन्स निकाल रही है और बीच बीच में कुछ खतरनाक फोन्स भी निकाले गैलेक्सी Note 7 जैसे। लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन कुछ फोन्स की जो कि काफी ज्यादा ग्राउंड ब्रेकिंग थे, उस samsung की तरफ से आने वाले बेस्ट पॉसिबल फोन्स है, मतलब एंड्रॉइड फोन्स में भी बात करने वाला हूँ। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगर अभी तक नहीं किया तो। ये बहुत ही ज्यादा अमेजिंग बात होगी। लेकिन सबसे ज्यादा अमेजिंग चीज ये है कि यहाँ पे इस लिस्ट में जो सबसे पहले नंबर पे जो फोन है ना, वो है samsung का गैलेक्सी एस स्मार्टफोन। अब ये जो स्मार्टफोन था, इसने पहला एंड्रॉइड फोन तो नहीं था जिसे samsung लेके आई थी, लेकिन इस स्मार्टफोन से जो एंड्रॉइड फोन की जो शुरुआत हुई थी ना, वो हुई थी। यानी कि ये एक फोन था, एक बेसिक फोन निकल के आया तो samsung का एक प्रॉपर फ्लैगशिप था, जिसके बाद samsung ने अपनी जर्नी ढंग से स्टार्ट करी थी। इससे पहले के जो फोन थे उनके अंदर मीडिया का परफॉर्मेंस थी। और अगर बात करें Samsung Galaxy S1 की, तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड ट्वेल्व एमबी की रैम, वन गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर, फोर एट्टी पी का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता था और भी काफी सारी चीजें देखने को मिलती थी। लेकिन उस जमाने के हिसाब से, यानी कि आज से 10 से 11 साल पहले की बात करें तो ये कंप्लीटली एक फ्लैगशिप फोन था उस जमाने का। ये भी काफी अमेजिंग चीज है। लेकिन इसके बाद जो अगला फोन था ना, जो उसके अगले साल रिलीज हुआ, तो वो तो सबसे ज्यादा धमाकेदार फोन साबित हुआ था samsung की तरफ से, और वो था Samsung Galaxy Note 1। Note 1 से पहले आपको बड़ी स्क्रीन के फोन्स देखने को मिलते नहीं थे। Note 1 5.3 इंच के डिस्प्ले के साथ आया, बड़ी स्क्रीन के फोन का कंसेप्ट लेके आया, एस पेन को इंट्रोड्यूस किया, यानी कि ऐसा फोन सामने आया जिसने दुनिया की हर कंपनी को इन्फ्लुएंस किया। इवन एप्पल जैसी कंपनी जो छोटे फोन बनाती थी, Note की सक्सेस के बाद वो भी अपने फोन के साइजेस बड़े करने लगे और प्लस, प्रो, प्रो मैक्स सब मॉडल निकालने लगे थैंक्स टू गैलेक्सी Note। और यहां तक कि जब एप्पल ने मना कर दिया था कि हमें स्टाइलस की जरूरत नहीं है, एस पेन की सक्सेस को देख के उन्होंने एप्पल पेंसिल को भी बनाया। ये भी काफी बड़ी चीज हो जाती है। Note के कारण हम फैबलेट और बड़ी स्क्रीन के फोन का रिवोल्यूशन है ना, वो तो स्टार्ट हुआ ही हुआ यहाँ से। लेकिन अगर हम बड़े फोन के बारे में बात करें तो छोटे फोन को कैसे भूल जाए। छोटे फोन में मेरे पास एक ऐसा फोन है जो कि samsung की तरफ से अभी तक का बना हुआ बेस्ट कॉम्पैक्ट फोन मैं कह सकता हूं, वो है गैलेक्सी एस टेन ई। अब देखा तो एस टेन ई उस जमाने में आया था जब लोग छोटे फोन लेना पसंद नहीं करते थे, लेकिन एस टेन ई की खास बात यह थी कि छोटा जरूर था लेकिन फ्लैगशिप प्रोसेसर था उस जमाने का, और यहां तक कि छोटे स्क्रीन साइज के साथ आता था 5.8 इंच का और सस्ती कीमत में आता था। और यही सारा जो कंसेप्ट है ना, आगे चल के एप्पल अपने आईफोन 12 मिनी के साथ भी लेके आई। लेकिन एस टेन ई है ना, वो अपने जमाने से काफी आगे का था। और मेरे को लगता है कि एस टेन ई जैसे थोड़े कॉम्पैक्ट फोन निकल के है ना मार्केट में, काफी ज्यादा अच्छी चीज होगी। उस समय लोगों ने इसको इतना ज्यादा पसंद नहीं किया, लोग सब बड़े फोन के पीछे भाग रहे थे, लेकिन कॉम्पैक्ट फोन का जो जमाना है ना, वो लग रहा है कि आगे चल के काफी ज्यादा हिट हो सकता है। और दोस्तों इसके बाद बारी आती है samsung के फोल्डिंग फोन्स की। अब आप सब लोगों को मालूम है गैलेक्सी फोल्ड 1 जब आया था कितने सारे इश्यूज थे, डिस्प्ले के अंदर इशू थे, प्रॉब्लम थी, उसको रिकॉल करके दोबारा से सही करके रीलॉन्च किया था उसे।
लेकिन जब गैलेक्सी Z Fold 2 या फिर गैलेक्सी Z Flip आए तब आपको देखने को मिलेगा कंप्लीटली परफेक्ट प्रोडक्ट। यस, जो सारी कमियां गैलेक्सी फोल्ड 1 में थी वो सारी फिक्स की गई, ड्यूरेबिलिटी फिक्स की गई, हिंजेस को फिक्स किया गया। Galaxy Z Flip one of the best flip phone हो जाता है, इसकी ड्यूरेबिलिटी मोटो रेजर से भी ज़्यादा अच्छी है। और तो और बात करें गैलेक्सी Z Fold 2 की, तो यहाँ पे जो ड्यूरेबिलिटी वो भी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलती है, डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और तो और बात तो ये भी है कि यहाँ पे आपको एक डिवाइस के अंदर दो डिवाइसेस मिल जाते हैं, यानी कि इस यहाँ पे फ़ोन भी है, टैबलेट है, दोनों का मिक्स है। और देखा तो samsung पूरी तरीके से कोशिश कर रही है किस तरीके से ऐसी फ्लैगशिप कैटेगरी को या फ्लैगशिप टेक्नोलॉजी को सस्ते सस्ते में प्रोवाइड किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग तक जो फ्लैगशिप फोल्डेबल टेक्नोलॉजी ना वो पहुंचाई जा सके। तो देखा तो फोल्डेबल में आज के समय जो samsung वो सबसे ज्यादा काम कर रही है, और देखा तो पिछले कुछ समय जो सबसे इनोवेटिव फोन्स आपको देखने को मिले हैं या फिर इनोवेशन जो देखने को मिले ना फोल्डिंग कैटेगरी के अंदर, वो samsung की तरफ से देखने को मिला है। और इसी के साथ ही बात करें एक ऐसे फोन की जो कि one of the most underrated phone रहा 2020 का, और वो है गैलेक्सी M51। M51 देखा तो ठीक फोन लॉन्च किया था, लेकिन उस फोन के एक मेन फीचर के बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं, और वो है सेवन थाउजेंड एम एच की बैटरी। हमने पास्ट में बड़े फोन देखे पाँच हज़ार, छः हज़ार, इवन दस हज़ार एम एच की बैटरी वाले फोन, लेकिन फोन कितने ज़्यादा बड़े होते हैं और कितने ऐसे फोन होते हैं जो कि पब्लिकली अवेलेबल होते हैं, जो कि दुकान में जाके आप खरीद सकते हो। अमेजन पे खुले कितने ऐसे फोन बिकते हैं जिनके अंदर आपको सात हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। और यहाँ एम फिफ्टी वन ने यही काम किया। जब हम एम फिफ्टी वन के बारे में सुना था ना, हमने सोचा था कि पावर बैंक के पीछे फोन चिपका दिया होगा, ऐसा नहीं है। फोन को उन्होंने थिन भी रखा, उसकी थिकनेस भी मेंटेन रखी, फोन के वेट को भी इंक्रीज नहीं होने दिया, और जो एक रेगुलर साइज फोन होता है ना, बिल्कुल वैसा ही आपको देखने को मिल रहा था। ये काफी बड़ी बात होती है जब आप इतनी बड़ी बैटरी इतने से फॉर्म फैक्टर में फंसा रहे हो। ये देखने सुनने में बहुत छोटी चीज लगती है, लेकिन रियल वर्ल्ड में जब इसको कोई इंप्लीमेंट करने जाएगी ना कंपनी, उसे बहुत दिक्कतें आने वाली हैं, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने कम वेट के अंदर काफी ज्यादा बैटरी को फिट कर दिया और फोन को भी ऐसा बनाया कि दूसरे फोन के साथ कंपेयर है। तो यार गैलेक्सी एफ फिफ्टी वन काफी सही है। उम्मीद है कि इस टाइप की टेक्नोलॉजीज वो दूसरे अपने फोन्स के अंदर भी इंप्लीमेंट करे और उनके अंदर भी बड़ी से बड़ी बैटरी दे, लेकिन फोन की जो थिकनेस होती है उसे भी मेंटेन रखे और जो फोन का वेट होता है ना उसे भी वेल डिस्ट्रीब्यूटेड रखे। यार ये भी काफी सही चीज है। और इसके बाद मेरे पास एक ऐसा फोन है samsung की तरफ से जिसके बारे में शायद से आप लोगों को शायद पता हो या नहीं पता हो, वो है samsung का एक स्टॉक एंड्रॉइड वाला फोन। क्यों अभी भी दिमाग चकरा गया ना? यहाँ पे मैं बात करूँ Samsung Galaxy नेक्सस की। ये काफी ज्यादा पुराना फोन है, लेकिन बात की जाए तो Google के साथ पार्टनरशिप में बनाया था। जब samsung की एस सीरीज धीरे धीरे हिट हो गई थी तो samsung ने सोचा था कि Google के साथ एक नेक्सस फोन बनाते जिसके अंदर हार्डवेयर तो samsung का था, सॉफ्टवेयर Google का मिलता था। ये काफी कमाल का था उस समय। उसके बाद samsung ने इस चीज को आगे लेके बढ़ी, Google के साथ मिलकर उन्होंने अपने प्ले एडिशन कुछ फोन्स निकाले, लेकिन वो मार्केट में चली नहीं। लेकिन ये जो फोन है ना, गिने चुने फोन्स में आता है samsung के, जहां पे आपको स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिलता है। काफी पुराना फोन है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग फोन था ये। और इसके बाद जो अगला फोन है ना, वो है दुनिया का पहला फाइव जी फोन। जी हाँ, यहाँ पे मैं samsung की नहीं पूरी दुनिया के पहले फाइव जी फोन के बारे में बात करूं जो कमर्शियली अवेलेबल था, और वो है Samsung Galaxy S ten five G.
ये फ़ोन है ना अवेलेबल था कोरिया के अंदर और यूएसए के अंदर। दुनिया में सबसे पहले जगह जहाँ पे आपको 5G network देखने को मिला था वो जगह कोरिया थी। वहाँ पे S10 5G का यूज़ करके 5G network को एक्सेस किया गया था। उसके बाद यूएसए के अंदर जब 5G start हुआ तो यही फ़ोन था जो 5G को लेके आया था। यार तो देखा जाए तो 5G revolution की स्टार्टिंग भी ना samsung नहीं करी थी, S10 5G दुनिया का पहला 5G phone हो जाता है इस कैटेगरी में। और इसी के साथ ही बात करें लेटेस्ट samsung के फोन की, तो यहाँ पे S20 Ultra को कैसे भूल सकते हैं। सिंपल सी बात बता रहा हूँ, S20 Ultra 5G ये एक ऐसा पहला फोन सामने आया जिसने S सीरीज और Note सीरीज को एक साथ लाने की कोशिश करी, और वो है S पेन के जरिए। पहला S सीरीज का फोन है, इसमें S पेन का सपोर्ट है, बड़ी स्क्रीन देखने को मिलती है, यहाँ तक कि इसके अंदर टेक्नोलॉजिकली भी काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट की गई। कैमरास के बारे में बात कर ले, 108 मेगापिक्सल के नए सेंसर, दो दो टेलीफोटो जूम लेंस के बारे में, और samsung जो टेक्नोलॉजीज डाल सकता था ना अभी के फ़ोन के अंदर, वो सारी की सारी उन्होंने यहाँ पर डालने की कोशिश करी। S20 Ultra भी काफ़ी सही फ़ोन हो जाता अगर हम टेक्नोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से बात करें तो। और इसके साथ दूसरे अगर हम सस्ते फ़ोन्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको a51, a71 जैसे फ़ोन्स मिलते हैं। फ़ोन्स इतने ज़्यादा खास नहीं है, खास बात उसमें यह है कि इस प्राइस पॉइंट के अंदर वो अपने हर फोन के अंदर तीन साल के सॉफ्टवेयर अपडेट्स दे रहे हैं। कितनी कंपनियां जो अपने फ़ोन के अंदर तीन साल का लगातार सॉफ्टवेयर अपडेट प्रॉमिस करती हैं। मतलब A51, a71 पिछले साल फ़ोन रिलीज हुए थे, लेकिन अभी आने वाले समय में उनको लगातार सॉफ्टवेयर अपडेट मिलते रहेंगे। ये काफ़ी सही चीज़ हो जाती है ना। और ऐसे ही samsung के कुछ दूसरे फ़ोन्स के बारे में बात करें तो पिछले साल उन्होंने S10 Lite, Note 10 Lite को इंट्रोड्यूस किया था, और पिछले साल ये Galaxy S20 FE देखने को मिला था। यार ये कंसेप्ट सही था, यानी कि एक लाइट वर्जन निकालो अपने फ़ोन का, लेकिन स्पेसिफिकेशन वगैरह में कमी मत दो और वैसा ही एक्सपीरियंस दो जैसा वो अपने महंगे फोन में दे रहे थे। और S20 FE यहाँ पे काफी ज्यादा सक्सेसफुल हुआ, यानी कि जो S सीरीज के जो महंगे फोन के जो फ्लैगशिप फीचर्स थे वो सारे उठा के वो अपने सस्ते फोन के अंदर ले आए। ये भी काफी कमाल की चीज़ है जो आपको Samsung Galaxy S20 FE जैसे फोन के अंदर देखने को मिली थी। काफी अमेजिंग चीज़ है। S10 Lite, Note 10 Lite ये भी काफी बढ़िया थे, और देख के लग रहा है कि S20 FE को बनाने के पीछे का मेन लॉजिक ये था कि वो डायरेक्टली वन प्लस जैसी कंपनी से कंपीट कर रहे थे, क्योंकि जब वन प्लस है ना चालीस से पचास हजार का सेगमेंट पकड़े हुए ना, वहां पे उसे samsung की तरफ से तगड़ा कंपटीशन देखने को मिला। उम्मीद है कि इस टाइप के कंपटीशन या फिर एफ या लाइट वाले जो फोन है वो हमें आगे भी देखने को मिलते रहेंगे। अगर इस टाइप की चीज़ें अगर और देखने को मिले फिर तो काफ़ी ज़्यादा मजा आ जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ फ़ोन samsung की तरफ से जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे, और सच में बताऊं इन सब के सब फ़ोन में कहीं ना कहीं आपको इनोवेशन या कहीं ना कहीं रिवोल्यूशनरी चीज़ देखने को मिली जो मार्केट से गायब थी और जो दूसरी कंपनीज नहीं दे रही थी, इसलिए इन सभी फ़ोन्स को यहाँ पे चूज़ किया है। और देखा तो सभी के सभी काफ़ी ज़्यादा फेमस थे। वैसे बात की जाए तो इनके अलावा और भी काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं। आप लोग क्या लगता है इस लिस्ट में अगली बार कौन कौन से फ़ोन इंक्लूड कर सकते हैं, फिर इनमें से आप लोगों को अपना फेवरेट फ़ोन कौन सा लगा, मतलब अगर चूज करना चाहो तो आप लोगों का फेवरेट कौन सा होगा बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर मेरे को ट्विटर Instagram पे अगर फॉलो नहीं करता तो वहां मुझे फॉलो कर सकते हो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.